Hello friends, welcome to my YouTube channel pk smart study. Daily current affairs के वीडियो सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज है 7 अप्रैल 2020, 7 अप्रैल 2020 से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय समुद्र दिवस कब मनाया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 5 अप्रैल। भारत में हर साल 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे मनाया जाता है, क्योंकि 1919 में इसी तारीख को नेविगेशन इतिहास में ए एस एस लॉयल्टी बनाया गया था। The Scindia steam navigation company limited का पहला जहाज यूनाइटेड किंगडम गया था। यह भारतीय नेविगेशन के इतिहास में एक स्वर्णिम दिन था। थीम है 2020 का sustainable shipping for a sustainable planet. Theme एक बार और नोट कर लें आप, sustainable shipping for a sustainable planet. अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दें। साथ ही में हमारे टेलीग्राम चैनल pk smart study को भी ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको सारे pdf एक साथ मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 2, 3 बार ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले किस व्यक्ति का निधन हाल ही में हो गया? इसका सही आंसर है option number B Bill Withers. अमेरिकी गीतकार, गायक, गिटार वादक और 3 बार के ग्रैमी पुरस्कार के विजेता बिल विदर का निधन हो गया। उनका जन्म 4 जुलाई 1938 को अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया के स्लैब फॉर्क के कोयला खनन शहर में हुआ था। इन्होंने 9 एल्बम बनाए, जिसमें उनका पहला album just as I am 1971 और आखिरी album watching you watching me 1985 भी शामिल है। इन्हें 3 बार ग्रैमी पुरस्कार भी मिला है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये थे बिल विदर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। हाल ही में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन की वजह से उत्पन्न परिस्थितियों के मद्देनज़र किस पोर्टल में संशोधन किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी ई नाम। ई नाम व्यापारियों को किसी दूरस्थ स्थान से बोली लगाने तथा किसानों को मोबाइल आधारित भुगतान प्राप्त करने की सुविधा प्रदान करता है। इससे व्यापारियों की मंडियों या बैंकों में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। यह कृषि उपज बाजार समिति में कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा और सामाजिक दूरी को बनाए रखने में मदद प्रदान करेगा। संशोधन के पश्चात पोर्टल में जो-, जोड़ी गई विशेषताएं कोविड नाइन्टीन से निपटने की दिशा में महत्वपूर्ण साबित होंगी, जो इस संकट की घड़ी में किसानों को अपने खेत के पास से बेहतर कीमतों पर अपनी उपज बेचने में मदद प्रदान करेगी। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। किस संस्था के मुताबिक कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन यानी कि महामारी के कारण एक वर्ष 2020 में वैश्विक अर्थव्यवस्था तकरीबन एक प्रतिशत तक कम हो सकती है? इसका सही आंसर है option number A, United Nations. संयुक्त राष्ट्र ने कहा है कि यदि बिना पर्याप्त राजकोषीय उपायों की आर्थिक गतिविधियों पर प्रतिबंध और अधिक बढ़ाया जाता है तो वैश्विक अर्थव्यवस्था और अधिक प्रभावित हो सकती है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग द्वारा किए गए विश्लेषण के अनुसार कोरोना वायरस महामारी वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बाधित कर रही है। हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के कारण वर्ष 2020 में वैश्विक अर्थव्यवस्था तकरीबन एक प्रतिशत तक कम हो सकती है। बात करें यूनाइटेड नेशंस की तो इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। हाल ही में केंद्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन के मामलों को ट्रैक करने हेतु किस नाम से एक ऐप लॉन्च किया? इसका सही answer option number D, Aarogya Setu. Aarogya Setu एक ऐप को सार्वजनिक निजी साझेदारी के जरिए तैयार एवं गूगल प्ले स्टोर पर लॉन्च किया गया है। इस ऐप का उद्देश्य कोविड नाइन्टीन से संक्रमित व्यक्ति एवं उपायों से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराना होगा। यह ऐप ग्यारह भाषाओं में उपलब्ध है और साथ ही इसमें देश के सभी राज्यों के हेल्पलाइन नंबरों की सूची भी दी गई है। अगर कोई व्यक्ति कोविड नाइन्टीन सकारात्मक व्यक्ति के संपर्क में आता है संपर्क में आता है तो ऐप निर्देश भेजने के साथ ही ख्याल रखने के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सुप्रीम कोर्ट द्वारा तेरह जनवरी दो हज़ार बीस को दिए गए आदेश के बाद किस शहर में चौदह बड़ी निर्माण परियोजना स्थलों पर एंटी स्मॉग गन उपकरण लगाए गए हैं? इसका सही answer option number C, Delhi. Anti smog gun एक ऐसा उपकरण है जो वायु प्रदूषण को कम करने के लिए हवा में नेबुलाइज्ड जल की बूंदों का छिड़काव करता है। वाहन पर स्थापित एंटी स्मॉग गन एक पानी की टंकी से जुड़ा हुआ होता है जो धूल एवं अन्य कणों को जमीन पर लाने के लिए हवा में 50 मीटर की ऊंचाई तक ले जाया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा तेरह जनवरी दो हज़ार बीस को दिए गए आदेश के बाद दिल्ली शहर में चौदह बड़े निर्माण परियोजना स्थल पर एंटी स्मॉग गन उपकरण लगाए गए हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर, चलिए अब आपको पहले दिल्ली के बारे में बात हैं। दिल्ली का गठन उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। Lieutenant governor Shri Anil Baijal ji, first CM Chaudhary Prem Prakash, first lieutenant governor Adityanath Jha, first lady CM Sushma Swaraj. Lok Sabha seat सात, टोटल डिस्ट्रिक्ट है इलेवन। मेन रिवर यहाँ की यमुना। इंदिरा गांधी नेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो busiest in the South Asia जो कि दिल्ली में है। Largest public transportation in India की बात करें तो दिल्ली में है। लोटस टेम्पल जो कि फाइनेस्ट क्राफ्टेड स्ट्रक्चर है वो भी दिल्ली में है। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं दिल्ली। ये मैप में दिल्ली। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ।
हाल ही में किस दिन international day of sport for development and peace मनाया गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 6 अप्रैल। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 6 अप्रैल को खेल में प्रगति और शांति बनाए रखने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस अर्थात international day of sport for development and peace के रूप में मनाया जाता है। स्पोर्ट ने हमेशा से समाजों में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, चाहे वो फिर प्रतिस्पर्धी खेल, शारीरिक गतिविधियाँ या खेल के रूप में हो। साथ ही में खेल संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के लिए एक स्वाभाविक साझेदारी का भी प्रतीक है। संयुक्त राष्ट्र ने 2020 के अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर लोगों से हैज़ बी एक्टिव और स्वस्थ स्वस्थ रहकर कोविड नाइन्टीन को हराने की अपील की है। चलिए अब आपको अप्रैल माह के सारे इंपॉर्टेंट डे रिवीजन कराते हैं। एक अप्रैल को आरबीआई फाउंडेशन डे, एक अप्रैल को उड़ीसा फाउंडेशन डे, दो अप्रैल को आर्टिज्म अवेयरनेस डे, चार अप्रैल को इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे, पाँच अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री को पशु अधिकार संस्था पेटा इंडिया द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? इसका सही answer option number C Odisha. Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को पशु अधिकार संस्था पेटा इंडिया द्वारा animals hero to animals award से सम्मानित किया गया। उपन्यास कोरोना वायरस महामारी पर तालाबंदी के दौरान ओडिशा में सामुदायिक पशुओं को खिलाने के लिए धन आवंटित करने के लिए उन्हें people for the ethical treatment of animals यानी कि पेटा द्वारा सम्मानित किया गया। बात करें तो पेटा की, तो पेटा की स्थापना मार्च बाईस उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। हेडक्वार्टर है नॉरफॉल्क वर्जीनिया यूनाइटेड स्टेट में। चलिए अब आपको उड़ीसा के बारे में आते हैं। उड़ीसा का गठन एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री श्री श्री नवीन पटनायक, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। प्रोफेसर हैं, सॉरी गवर्नर है professor Ganeshi Lal, capital Bhubaneswar, first CM Hare Krishna Mahtab, first governor sir John Stainback. Lok Sabha seat इक्कीस, राज्यसभा सीट दस, टोटल डिस्ट्रिक्ट है थर्टी। लार्जेस्ट सॉल्ट लेक की बात करें तो चिल्का जो कि उड़ीसा में है। स्टेट ट्री पीपल, फ्लावर अशोका, एनिमल सांबर, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर। क्लासिकल डांस की बात करें तो ओडिशी, नेशनल पार्क है Chilika wild life, Nandankanan zoological, dam से हीराकुंड मंदिरा, मेन रिवर से ब्राह्मणी भार्गवी। उड़ीसा से सटे राज्य के बाद मध्य मध्य प्रदेश है वेस्ट में, आंध्र प्रदेश है साउथ में, वेस्ट बंगाल है नॉर्थ ईस्ट में, झारखंड है नॉर्थ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, ये मैप में उड़ीसा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। हाल ही में किस राज्य में लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी सेफ ट्यूनल लगाए गए हैं? इसका सही answer option number A Telangana.
तेलंगाना में लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी सेफ टनल स्थापित की गई है। इस सैनिटाइज टनल को राज्य के पुलिस महानिदेशक कार्यालय में स्थापित किया गया है। ये कीटाणुनाशक विशिष्ट वी सेफ टनल 20 सेकंड के अंदर लोगों को किसी भी संभावित बैक्टीरिया और अन्य रोगाणु रहित कर देती है। चलिए अब आपको तेलंगाना के बारे में बताते हैं। तेलंगाना का गठन दो जून दो हज़ार चौदह को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री श्री के चंद्रशेखर राव, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। गवर्नर है डॉक्टर तमिलिसाई साउंडराजन, कैपिटल है हैदराबाद, लोकसभा सीट सत्रह, राज्यसभा सीट सात, टोटल डिस्ट्रिक्ट है इकतीस। स्टेट ट्री है जम्मी चेतु, फ्लावर है तंगेडु पुव्वु, animal spotted deer, state bird है पालापित्ता। मेन रिवर है गोदावरी, मूसी, कावेरी, कृष्णा। नेशनल पार्क है महावीर, हरिनावन सातली और मृगवानी। डैम से नागार्जुन सागर, श्रीशैलम, डांस से गुसाड़ी। तेलंगाना से सटे राज्य के बात है महाराष्ट्र है नॉर्थ में, छत्तीसगढ़ है ईस्ट में, कर्नाटका है वेस्ट में, आंध्र प्रदेश है ईस्ट एंड साउथ में। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, ये मैप में तेलंगाना। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। हाल ही में इंडियन एयरफोर्स ने किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? इसका सही answer option number B, Sanjeevani. भारतीय वायुसेना ने ऑपरेशन संजीवनी की शुरुआत की है और कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई में सहायता के रूप में परिवहन विमान के माध्यम से मालदीव को 6.2 टन आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान की। भारत ने मालदीव को 6.2 टन आवश्यक दवाएं आपूर्ति की हैं, जो कि विभिन्न शहरों से खरीदे गए और भारतीय वायुसेना के एक हरकुलिस विमान द्वारा वितरित की गई लड़ाई में सहायता के रूप में है। चलिए अब आपको इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के बारे में बताते हैं। Headquarter of Indian armed forces की बात करें तो न्यू दिल्ली में कमांडर इन चीफ ऑफ होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। बात करें इंडियन आर्मी की तो चीफ जनरल है मनोज मुकुंद नरवाने। इसकी स्थापना एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को हुई थी। फर्स्ट कमांडर इन चीफ है K M Cariappa. Indian army day की बात करें तो पंद्रह जनवरी। इंडियन नेवी की बात करें तो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं करमबीर सिंह। इसकी स्थापना सोलह सौ बारह में हुई थी। इंडियन नेवी डे चार दिसंबर को मनाया जाता है। बात करें इंडियन एयरफोर्स की, air chief marshal R K S Bhadauria, इसकी स्थापना आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुई थी। इंडियन एयरफोर्स डे आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। First air chief marshal Subroto Mukherjee. चलिए चलते क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। हाल ही में किस आईआईटी ने कम कीमत वाला प्राणवायु पोर्टेबल वेंटिलेटर तैयार किया है? इसका सही आंसर है option number C, IIT Roorkee. IIT Roorkee ने एम्स ऋषिकेश के सहयोग से प्राणवायु नामक एक कम लागत वाला पोर्टेबल वेंटिलेटर विकसित किया है, जिसे केवल पच्चीस हज़ार रुपये में तैयार किया जा सकता है। वेंटिलेटर सांस में दिक्कत, वाइट डिग्री के लिए उपयोगी होगा और यह सभी आयु वर्ग के रोगियों, विशेष रूप, विशेष रूप से बुजुर्गों के लिए प्रयोग किया जा सकता है। चलिए चलते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। हाल ही में किस दिवंगत खिलाड़ी को Naismith memorial basketball hall fame के सदस्य के रूप में चुना गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, दिवंगत कोबे ब्रायंट।
दिवंगत कोबे ब्रायंट को Naismith Memorial Basketball Hall of Fame के सदस्य के रूप में चुना गया है। उन्हें उनकी पात्रता के पहले वर्ष में हॉल ऑफ फेम के सदस्य के रूप में चुना गया है। कोबे ब्रायंट 18 बार एनबीए ऑल स्टार और नौ सदस्यीय वर्ग का हिस्सा बन गए हैं, जिसमें कई ऑल स्टार टिम डंकन और केविन गार्नेट भी शामिल हैं। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये थे कोबे ब्रायंट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की नवीनतम रैंकिंग में कितने स्थान पर बरकरार हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, दूसरे स्थान पर। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया। चलते हैं आज के स्टैटिक जी के क्वेश्चन की तरफ। टेस्ट मैचों में 500 विकेट हासिल करने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन थे? इसका सही आंसर है option number C, Anil Kumble. चलते हैं आंसर ऑफ स्टडी क्वेश्चन की तरफ। 2021 में एशियाई युवा खेलों की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर सी, चाइना। चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। हाल ही में किस राज्य ने लॉकडाउन के दौरान बच्चों को व्यस्त रखने के लिए ऑनलाइन सांस्कृतिक प्रतियोगिताओं की शुरुआत की है? इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ऐसे ही daily current affairs की वीडियो के लिए आप अपने चैनल pk smart study को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.